मासूम से दरिंदगी करने वाला दरिंदग गिरफतार यूपी के संभल में एक दरिंदे ने हैवानियत की हदे पार करते हुए मासूम बच्ची को अपनी हवस का शिकार बना डाला आरोपी ने वारदात को उस समय अंजाम दिया जब 9 वर्षिय मासूम बच्ची अपनी तहेरी बहन के साथ खेत पर नलकूप पर पानी पीने गई थी इसी बीच आरोपी ने मासूम को इक भटे के पास ले जा कर उसके साथ दुशकर्म की घटना को अंजाम दिया और घटना को अंजाम दे कर फरार हो गया इस मामले में पुलिस ने आरोपी के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर गिरफतार करने की कारवाही की है मासूम बच्ची के साथ दुशकर्म का पूरा मामला नखासा थाना क्षेतर का है बता दें की कक्षा दो में पढ़ने वाली मासूम बच्ची इसी बीच दोनों बेहनों को प्यास लगी तो वेह पास में ही नलकूप पर पानी पीने के लिए चली गई आरोप है कि इसी बीच गाउं का ही एक यूवक आधम का और मासूम बच्ची को खीच कर पास के ही इट भटे के पास ले गया और उसके साथ दुशकर्म की घटना को अंजाम दिया घटना की जानकारी परीजनों को हुई तो उनके पैरो तले जमीन खिसक गई इसके बाद परीजन थाने पहुंचे और आरोपी के खिलाफ कारवाही की गुहार लगाई पुलिस ने इस मामले में आरोपी के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया है और जांच में जुट गई है इस मामले में पुलिस चेत्रा अधिकारी सिधारत ने बताया कि आरोपी कादिर के खिलाफ मुकदमा दर्ज करने के बाद गिरफटार करने की कारवाही कर ली गई है और पूरे मामले की जांच परताल की जा रही है तथा पुलिस द्वारा दविश देते हुए अभी की रखतारी की मेरी